सो हेलो गाइज, आप सबका फिर से एक नए वीडियो पे स्वागत है। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं ssc gd 2024 का जो एग्जाम का admit card है उसको किस तरीके से download करना है। आज की इस वीडियो में आप लोगों को step by step full process बताने वाला हूं। जैसा कि दोस्तों आप सबको पता होगा, ssc gd 2024 का जो एग्जाम होने वाला है वो आप लोगों का 20 फरवरी से लेकर के और 7 मार्च तक होने वाला है। तो उसका जो admit card है वो आपका एग्जाम से 4 से 5 दिन पहले रिलीज किया जाता है। तो जिन स्टूडेंटों का एग्जाम 20 फरवरी को है उन लोगों का पहले ही admit card को जारी कर दिया गया है। तो किस तरीके से आप अपना admit card को download कर सकते हैं, और अगर आपका एग्जाम लेट से है, अगर आपका अभी admit card नहीं आया है तो आप अपना, अपना रोल नंबर को और अपना एग्जाम सिटी को और अपना एग्जाम टाइमिंग को, कहाँ पर आपका एग्जाम टाइमिंग है, कितना बजे है और कहाँ पर आपका एग्जाम होने वाला है, इस तरह से आप उसका स्टेटस को चेक कर सकते हैं। अगर आपका admit card download नहीं हो रहा है तो किस तरीके से आप अपना स्टेटस को चेक कर सकते हैं। बहुत सारे रीजन का अभी तक admit card को जारी नहीं किया गया है, केवल उसका स्टेटस अभी चेक हो रहा है। तो आप किस तरीके से अपना स्टेटस को चेक कर सकते हैं। और बहुत सारा रीजनल का जो admit card है उसको जारी कर दिया गया है क्योंकि उसका एग्जाम होने वाला है। तो उसके लिए किस तरीके से आप अपना admit card को download कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में आप लोगों को फुल प्रोसेस बताने वाला हूं। उससे पहले दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर दें, ताकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो जब भी मैं अपने चैनल पर अपलोड करूं तो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने मोबाइल फोन की स्क्रीन पे और आप लोगों को दिखाता हूं ssc gd का जो admit card है उसको किस तरीके से download कर सकते हैं। तो बने रहिए वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर लास्ट देखिएगा।
तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन के किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। जैसा कि दोस्तों मैं अभी क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर रखा हूं और आपको यहां पर ब्राउज़र को ओपन करने के बाद सर्च बार में सर्च करना है सरकारी रिजल्ट। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मैं अभी सरकारी रिजल्ट कर सर्च करने के बाद इंटर के ऊपर क्लिक कर देता हूं और आप जैसे ही इतना सरकारी रिजल्ट क्लिक करने के बाद इंटर पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं कुछ इस तरीके से सरकारी रिजल्ट का जो ऑफिशियल पोर्टल का लिंक है वो लिंक यहाँ पर खुल करके ओपन हो जाएगा। और उसी के साथ साथ नीचे में और सारा भी लिंक देखने को मिलेगा। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर ऐसे सरकारी लिंक का जो ऑफिशियल पोर्टल का लिंक है फर्स्ट लिंक देखने को मिलेगा। उसी के नीचे में ssc gd constable admit card and status 2024, आपको ये जो सेकंड वाला ऑप्शन दिख रहा है आपको वही सेकंड वाले लिंक के ऊपर क्लिक करना है। और आप जैसे ही सेकंड वाले लिंक के ऊपर क्लिक करते हैं तो सरकारी रिजल्ट का जो ऑफिशियल पोर्टल है इस पोर्टल में जो ssc gd का admit card download करने का जो लिंक है वो लिंक यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। आप जैसे ही इस पेज को नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कैंडिडेट स्टेट नेम और उसी के साइड में एसएससी रीजनल नेम और इसके बाद यहाँ पर एसएससी download लिंक यहाँ पर नीचे में देखने को मिलेगा। तो जो भी आपका स्टेट होगा, जो भी कैंडिडेट का जो भी स्टेट होगा, उनके साइड में रीजन का नेम दिया हुआ रहेगा और उसी के साइड में आप देख सकते हैं कि आपका जो लिंक है वो एक्टिवेट हुआ है या नहीं हुआ है। अगर आपका लिंक में क्लिक here का ऑप्शन देखने को मिल रहा है तो समझ जाइए कि आपका जो स्टेटस है वो चेक होना स्टार्ट हो गया है, शुरू हो गया है। अगर आपका कमिंग सून बता रहा है तो आने वाला है। तो जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं मेरा झारखंड स्टेट का है तो यहाँ पर क्लिक here का ऑप्शन दे दिया गया है।
आपको क्लिक here के ऊपर क्लिक कर देना है। और आप जैसे ही उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर एसएससी का जो ऑफिशियल पेज है उस पेज पर यहाँ पर आ जाएंगे, डायरेक्ट आ जाएंगे। और ऐसे मैं इस पोर्टल का Direct Link वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से डायरेक्टली आप एसएससी का जो admit card download करने का जो पोर्टल है वो पोर्टल पर आ सकते हैं। और आप जैसे ही इस पोर्टल पर आते हैं और इसको नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पर देखते हैं आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा लेटेस्ट न्यूज, यानी एसएससी से रिलेटेड जो भी कुछ लेटेस्ट न्यूज आता है तो यहीं पे अपडेट कर दिया जाता है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर देखते हैं 8 फरवरी को सिलेक्शन पोस्ट फेज 9 का जो 2023 का एग्जाम कैंसिलेशन का नोटिस है उसको जारी कर दिया गया है। इसी तरह से एसएससी से रिलेटेड जो भी कुछ अपडेट किया जाता है तो यहीं पे लेटेस्ट न्यूज़ में आपको देखने को मिलेगा। और इसको नीचे स्क्रॉल करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर 6 फरवरी 2024 को एक न्यू अपडेट किया गया है जो कि आपका ssc gd से रिलेटेड है। यहाँ पर देख सकते हैं now your status of constable GD, यानी जीडी का जो स्टेटस है उसको आप यहीं से चेक कर सकते हैं। तो आपको यही जो साइड में देखने को मिल रहा है now your status, आपको इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। और आप जैसे ही उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरीके से अगला पेज खुल करके ओपन हो जाएगा, जो कि आपका स्टेटस चेक करने का जो पेज है वो पेज यहाँ पर खुल करके ओपन हो जाएगा। और यहीं से आप अपना, अपना स्टेटस को चेक कर सकते हैं या फिर आप अपना admit card को download कर सकते हैं। जैसा कि दोस्तों admit card download करने का रही बात, तो वो आपको एग्जाम से 4 से 5 दिन पहले admit card को रिलीज किया जाता है। सेम प्रोसेस है आपका स्टेटस चेक करने का और admit card download करने का। तो आपको admit card को download करने के लिए या फिर स्टेटस को चेक करने के लिए आपका रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर मांगा जाएगा। अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है तो आप जब ऑनलाइन कर रहे थे तो उस टाइम जब आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर देखने को मिलता है, वही रजिस्ट्रेशन नंबर को आपको यहाँ पर फिल कर देना है। अन्यथा आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर अभी याद नहीं है तो आप अपना नाम से और अपना डेट ऑफ बर्थ से यहाँ पर अपना admit card को download कर सकते हैं, स्टेटस को चेक कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपके पास नाम से नहीं है, रजिस्ट्रेशन नंबर है तो रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करेंगे, डेट ऑफ बर्थ को फिल करेंगे, इसके बाद यहाँ पर कैप्चा को फिल करेंगे और कैप्चा को फिल करने के बाद नीचे में नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, आपको यही नेक्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। और आप जैसे ही सब कुछ डिटेल्स को फिल करने के बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करते हैं तो आपको अगला पेज खुल करके ओपन हो जाएगा और वहीं पे आपका सब कुछ डिटेल्स देखने को मिलेगा। जैसा कि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर हो गया, आपका रोल नंबर हो गया, आपका एग्जाम का टाइमिंग कब है, रिपोर्टिंग टाइमिंग कब है और कहाँ पर एग्जाम सिटी कहाँ है, यानी आपका एग्जाम जो होने वाला है वो कहाँ पर होने वाला है। इस तरह से सब कुछ डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगा। यहीं से आप अपना स्टेटस को चेक कर सकते हैं। अगर आपको admit card download करना है तो admit card को download करने के लिए रजिस्ट्रेशन नंबर आपको जो देखने को मिलेगा उसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो नीचे में I agree click करने के लिए एक टिक बॉक्स आएगा, वहाँ से आप टिक बॉक्स को टिक करके और आप अपना admit card को download कर सकते हैं।
तो दोस्तों यही था ssc gd admit card download करने का फुल प्रोसेस वीडियो। आशा है कि सब जानकारी आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा। और अगर आपको admit card download करने में या फिर आप अपना स्टेटस को चेक करने में किसी भी तरह का कोई भी प्रॉब्लम आता है तो आप हमें इस वीडियो में कमेंट करके बता सकते हैं। और इस तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले पाने के लिए channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में बस आप लोगों को यही बताने वाला था। मिलते हैं फिर किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। Thank you, thanks for watching video. तब तक के लिए बाय बाय।